नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं bal vikas CDP child development and pedagogy का MCQ चैप्टर आपका नए नाइन्थ नंबर है। इसके पहले एट्थ जो MCQ क्लास हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी लिंक दे दिया गया। आने वाली क्लासेस प्रत्येक क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट है। राष्ट्र हित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, आपका अपना अवर टीचर्स फैमिली है। सभी यहाँ पे ए, कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। इस एमसीक्यूज में हम 20 क्वेश्चंस करेंगे जैसे प्रत्येक एमसीक्यूज में करते हैं। 20 में से आप लोगों का फीडबैक क्या है, आप लोगों के स्कोर क्या है, कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करना है। कमेंट बॉक्स में अवश्य स्कोर को रिप्रेजेंट करना है। पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, पुरस्कार और दंड का सिद्धांत किसका है? थार्नडाइक का है, वाइगोत्स्की का है, या स्किनर महोदय जी का है, या जीन पियाजे जी मनोवैज्ञानिक का है? सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है CTET exam को फतेह करना, सभी कमेंट कीजिएगा। साथियों पुरस्कार और दंड का जो सिद्धांत कहलाता है वह आपके स्किनर महोदय जी का कहला जाता है। स्किनर के अकॉर्डिंग देखा जाए पुरस्कार और दंड एक व्यक्ति के विकास के स्वरूप प्रदान करते हैं। उन्होंने दो प्रकार की क्रियाओं पर प्रकाश डाला, एक क्रिया प्रसूत और दूसरा होता है उद्दीपन प्रसूत। ये भी नोट कर लीजिएगा। आइए बात करते हैं दूसरे प्रश्न की, जो दूसरा प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है। दूसरा प्रश्न क्या पूछा जा रहा है? प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन के लिए उपकरण नहीं है। हम जानते हैं मौखिक प्रश्न जो होता है, प्रश्नोत्तर और खेल होता है, दत्तकार होता है। यह प्रश्न पिछले एमसीक्यूज में हम ऑलरेडी कर चुके हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न था, इस बार कई बार रिपीट हुआ, इस बार भी रिपीट होने के चांसेज है, इस प्रश्न को दोबारा कर रहे हैं। तो रचनात्मक आकलन के जो उपकरण हमारे होते हैं वह होता है दत्तकार, प्रश्नोत्तर, खेल और मौखिक प्रश्न होते हैं। लेकिन सत्य परीक्षा आपके यह रचनात्मक आकलन का उपकरण नहीं होती है, इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का परिवर्तन से है, उद्दीपन का परिवर प्रक्रिया से है, उद्दीपन का प्रयास से है या उद्दीपन का परिणाम से है। आप सभी जानते हैं, प्रत्येक शेर शेरनी, प्रत्येक शिक्षा बंधु यह जानते हैं कि विकास का वही संबंध जो परिपक्वता से होता है, वही संबंध वही संबंध जो उद्दीपन का प्रतिक्रिया से होता है। सेकंड वाला ऑप्शन यहाँ पर हम सही कर लेंगे, बी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। सारे नोट्स पीडीएफ फाइल आपको फ्री में प्राप्त हो रहे हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, सर्च करना है jaiswal coaching centre. Group join होने के साथ साथ आप लोग 1000 से ज़्यादा MCQ पीडीएफ फाइल आपको फ्री में प्राप्त हो जाएंगे, क्योंकि राष्ट्र हित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है। बेहतरीन प्रिपरेशन के साथ, तैयारी के साथ सिलेक्शन पाइए, अपने सपने को साकार कीजिए। साथ ही साथ प्रश्न की अगर बात करते हैं, अगला प्रश्न की अंतपरक अनुदेशन क्या होता है। देखिए अंतपरंग अंतपरक जो अनुदेशन होता है वह शिक्षार्थियों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए समूहीकरण के विविध रूपों का प्रयोग करना होता है। क्या होता है साथियों? अंतपरक अनुदेशन का अर्थ होता है या अंतपरक अनुदेशन वह होता है जिसमें शिक्षार्थियों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए समूहीकरण के विविध रूपों का प्रयोग करना होता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, कौन से सिद्धांत में बाल्यकाल के अनुभव के विकासात्मक आयाम पर बल दिया गया है? व्यवहारवाद, प्रकारवाद, मनोविश्लेषणवाद या संरचनावाद की बात करेंगे। सभी कमेंट कीजिएगा। दोस्तों कौन से सिद्धांत में बाल्यकाल के अनुभव के विकासात्मक आयाम पर बल दिया गया है? वह और कोई नहीं आपका मनोविश्लेषणवाद है। जी हाँ, मनोविश्लेषण सिद्धांत में बाल्यकाल के अनुभव के जो है विकासात्मक आयाम पर बल दिया गया है वह है मनोविश्लेषणवाद। थर्ड वाला ऑप्शन, सी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र बाय jaiswal sir आप लोग सर्च कर सकते हैं, सारे एमसीक्यूज पीडीएफ फाइल आपको फ्री में प्राप्त हो जाएंगे। इसी के साथ अगला प्रश्न है कि सीबीएसई द्वारा अपनाए गए प्रगतिशील शिक्षा के प्रतिमान में बच्चों का समाजीकरण जिस प्रकार से किया जाता है उससे अपेक्षा की जा सकती है। उससे क्या अपेक्षा की जा सकती है कि किसी भी प्रकार की सामाजिक पृष्ठभूमि में होते हुए भी वे वह सब स्वीकार करें जो उन्हें विद्यालय द्वारा प्रदान किया जाता है, या वे समय नष्ट करने वाली सामाजिक आदतें जो प्रकृति का त्याग करें और सीखें कि किस प्रकार अच्छी श्रेणियां पाई जा सकती हैं। और सी और डी भी ऑप्शन वे दिया गया है कि वे सामूहिक कार्य में सक्रिय भागीदारिता का निर्वाह करें तथा सामाजिक कौशल सीखें। बिल्कुल यही हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि प्रश्न पूछा गया है कि सीबीएसई द्वारा अपनाए गए प्रगतिशील शिक्षा के प्रतिमान में बच्चों का समाजीकरण जिस प्रकार से किया जाता है उससे अपेक्षा यही की जा सकती है कि वे सामूहिक कार्य में सक्रिय भागीदारिता का निर्वाह करें तथा सामाजिक कौशल सीखें। सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ ही अगला प्रश्न स्क्रीन पर है। अगला प्रश्न है, एक आंतरिक बल जो प्रोत्साहित करता है और व्यवहार परक प्रतिक्रिया के लिए बाध्य करता है एवं उस प्रतिक्रिया को विशिष्ट दिशा उपलब्ध कराता है, क्या वह आपका अभिप्रेरण कहलाता है, अध्यवसाय कहलाता है, संवेग कहलाता है, वचनबद्धता कहलाती। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, प्रत्येक भाई बहन, गृहिणी, शिक्षक बंधु जिनका सपना है CTET exam को फतेह करना, CTET exam को क्रैक करना, 101% यहाँ पे क्रैक करना, आउट ऑफ 150 में से 125 प्लस का स्कोर प्राप्त करना, सभी कमेंट कीजिएगा। दोस्तों एक आंतरिक बल जो प्रोत्साहित करे और व्यवहार पर प्रतिक्रिया के लिए बाध्य भी करे एवं उस प्रतिक्रिया को विशेष दिशा उपलब्ध कराता है वह आपका अभिप्रेरण कहलाता है। तो यहाँ पे हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नो डाउट, I hope आप सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की।
एक बच्चा अतीत की समान परिस्थिति में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, यह संबंधित है। सीखने की प्रतिक्रिया का अभिवृत्ति का नियम लॉ ऑफ एटीट्यूड, सीखने की तत्परता का नियम लॉ ऑफ रेडीनेस की बात करेंगे, या सीखने के प्रभाव का नियम लॉ ऑफ इफेक्ट की बात करेंगे, या सीखने के सादृश्यता का नियम लॉ ऑफ सिमिलरिटी की बात करेंगे। थॉर्नडाइक ने दो नियम दिए हैं, एक मुख्य नियम जो आपके तीन प्रकार के हैं, एक गौण नियम दिए हैं जो आपके पांच प्रकार के हैं। तो थॉर्नडाइक ने दो नियम दिए हैं, मुख्य नियम और गौण नियम, ये भी नोट कर लेना है। लेकिन यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कि कोई भी बच्चा जब अतीत की समान परिस्थिति में की गई अनुक्रिया के आधार पर स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है तो यह संबंध किससे होता है, क्योंकि अतीत की बात कर रहे हैं, इसकी अनुक्रियाओं की बात करते हैं, तो ये आपका हो जाएगा सीखने के प्रभाव का नियम लॉ ऑफ इफेक्ट से आपका यह संबंधित हो जाएगा। इसी के साथ ही अगला प्रश्न बेहतरीन प्रश्न है कि हिंदी के अक्षरों को बालक की आयु में पहचानने लगता है, तीन वर्ष में, चार वर्ष में, पाँच वर्ष में या छः वर्ष में पहचानने लगता है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदी के अक्षरों को बालक जिस आयु में पहचानने लगता है वह आपकी आयु और कोई नहीं पाँच वर्ष। जी हाँ, हिंदी के अक्षरों को बालक जो है पाँच वर्ष की आयु में बेहतरीन अच्छे तरीके से पहचानने लगता है। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अक्सर ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि आमतौर पर बच्चे जो है किस आयु में तरह तरह के अक्षरों को मिलाकर ध्वनियाँ निकालना जो है आरंभ कर देते हैं, जैसे बा बा, ठीक है, बा दादा, ऐसे प्रकार के। तो आमतौर पर बच्चे जो हैं छः से आठ महीने के मध्य जो है तरह तरह के अक्षरों को मिलाकर ध्वनियाँ निकालना आरंभ कर देते हैं, जैसे बा दा दा, बा बा, दादा दादी, ऐसे बच्चे बोलने लगते हैं ना। वह आपका है छः से आठ महीने के मध्य जो है अक्षरों को मिलाकर ध्वनियाँ बच्चे जो है बोलने लगते हैं या आरंभ कर देते हैं। इसी के साथ ही अगला प्रश्न है कि गर्भ में संतान जो है सर्वाधिक प्रभावित होती है, माँ के पोषण से होती है, माँ के टीवी देखने से होती है, आस पड़ोस से होती है या पूर्वजों से होती है। तो गर्भ की बात करेंगे, गर्भ में संतान को प्रभावित करने वाली सबसे अधिक होता है माँ का पोषण, क्योंकि जो माँ का पोषण होता है वही बच्चे का गर्भ में पल रहे बच्चे का भी पोषण होता है। तो गर्भ में संतान सर्वाधिक प्रभावित होती है माँ के पोषण से होता है। यहाँ पे पहला ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न है कि एल, एलेक्सिया क्या है? एलेक्सिया एक पढ़ने की क्षमता है, लिखने की क्षमता है, सीखने की क्षमता है या सुनने की क्षमता है। देखिए डिस्ग्राफिया जो विकार होते हैं वहाँ से प्रश्न जरूर आएगा। तो जो एलेक्सिया कहलाता है वह हमारे पढ़ने की क्षमता कहलाता है, लिखने की क्षमता डिस्ग्राफिया कहलाता है। ठीक है, ये सभी आपको नोट कर लेना है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। जब एक विद्यार्थी भी असफल होता है, जब एक बालक बालिका कोई भी असफल होता है तो उसे क्या समझा जाता है कि उस पर पद्धति ही असफल हो रही है, या उस पर पढ़ाने वाला शिक्षक शिक्षिका असफल हो रहे हैं, या पाठ्य पुस्तकें असफल हो रही हैं, या व्यक्तित्व असफलता हो रहा है। तो आप सभी लोग जानते हैं क्योंकि एक विद्यार्थी की बात कर रही है, कोई कक्षा या स्कूल की बात नहीं की जा रही है। जब एक विद्यार्थी असफल हो रहा है तो यह समझा जा सकता है कि यह व्यक्तित्व असफलता है।
उसकी स्वयं की व्यक्तित्व होती है, क्योंकि आप और हमारे सभी में व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती हैं, सबके अलग अलग चॉइस, सबके अलग अलग, ठीक है, आपके सीखने की क्षमता, एफर्ट सबके अलग अलग होते हैं। तो एक विद्यार्थी की बात कर रहा है, इसलिए यह व्यक्तित्व असफलता हो जाएगी। इसी इसी के साथ आपका अगला प्रश्न स्क्रीन पर है कि चरित्र निर्माण में निम्नांकित कारक सहायक नहीं है। देखिए चरित्र निर्माण में जो निम्नांकित कारक सहायक होते हैं वह होता है अनुकरण, इच्छा और आदत। तो चरित्र निर्माण में हमारी जो आदतें हैं, हमारी जो इच्छाएं हैं, हम जो अनुकरण करते हैं, जो दूसरों से सीखते हैं, तो चरित्र निर्माण में यह सहायक होता है कि कौन कौन से कारक होते हैं। आदत, जो हमारी आदतें हैं चरित्र निर्माण में सहायक होती हैं, जो हमारी इच्छाएं होती हैं वो भी चरित्र निर्माण में सहायक हैं, और जो अनुकरण है, जो हम बड़ों से सीखते हैं, जो हम दूसरों को देखकर सीखते हैं, अनुकरण के माध्यम से भी चरित्र निर्माण में सहायक होता है। लेकिन निर्देश से जो है कोई आपका चरित्र निर्माण में या चरित्र निर्माण यह कारक सहायक नहीं होता है चरित्र निर्माण में। तो निर्देशन जो दिया गया है, निर्देश क्वेश्चन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की जो स्क्रीन पर आ चुका है। सभी कमेंट कीजिएगा साथियों, जब एक विद्यार्थी असफल होता है तो क्या समझा जाता है? तो यह प्रश्न शायद रिपीट हुआ है, यह व्यक्तित्व असफलता हो जाएगी। डी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न है फिफ्टीन नंबर प्रश्न, आइए देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि आप अनपढ़ माता पिता के बच्चों को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं, क्या करेंगे? ये CTET में आया हुआ प्रश्न है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन चार चार बार रिपीट हुआ है प्रश्न, इसलिए इस बार भी रिपीट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, इसलिए ध्यानपूर्वक इस प्रश्न को समझ लीजिएगा। आप अनपढ़ माता पिता के बच्चों को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं, यानी अभिभावक जो है बच्चे के क्या है, अनपढ़ हैं, और उस अभिभावक के बच्चे को आपको अंग्रेजी सिखाना है। आप एक शिक्षक, अध्यापक, अध्यापिका हैं और उस बच्चे को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं, तो आप बच्चे से अंग्रेजी में बात करेंगे, आप बच्चों को अंग्रेजी में बोलने के लिए बात करेंगे तो बाध्यता जो शब्द होती है बच्चों के लिए निगेटिव निगेटिविटी मानी जाती है, पेडागॉजी में निगेटिव नकारात्मक माना जाता है, तो ये तो हो नहीं सकता है। आप बच्चे को मातृभाषा में बोलने से रोकेंगे तो किसी भी बच्चे को मातृभाषा में बोलने से रोकना ये भी पेडागॉजी में नेगेटिव शब्द माना जाएगा। इसी के साथ ही आप कंगला कि आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करेंगे। बिल्कुल, जब मातृभाषा की सहायता की बात करें और अंग्रेजी सिखाने के प्रयास की बात की जाती है तो बच्चों को सिखाने के लिए सबसे ऑप्शन नंबर जो हमारा डी दिया गया है कि आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करें, प्रयत्न करें, प्रैक्टिस करें। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ ही हम पंद्रह प्रश्न कंप्लीट कर चुके हैं, पांच प्रश्न और कंप्लीट करेंगे। इस कंप्लीट प्रिपरेशन के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न है कि शिक्षार्थियों को खाली स्थान किसके लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। देखिए आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं, जब आपकी नियुक्ति होगी आप लोग विद्यालय में जाएंगे, पढ़ाने जाएंगे, तो ये बताइए बालक बालिकाओं को, विद्यार्थियों को, शिक्षार्थियों के लिए क्या प्रोत्साहन आपको करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो प्रश्न पूछा गया क्या नहीं करना चाहिए, तब यह तभी बता सकते हैं जब आपको पता होना चाहिए कि क्या करना चाहिए।
देखिए, समूह कार्य में दूसरे शिक्षार्थियों के साथ सक्रिय रूप में अंतःक्रिया करना बिल्कुल सही बात है। अधिक से अधिक पाठ सहगामी क्रियाओं में हिस्सा लेना, ये भी प्रोत्साहन करना चाहिए। लेकिन शिक्षक जो पूछ सकते हैं उन सभी प्रश्नों को उत्तर याद करना, तो कहीं ना कहीं देखिए प्रोत्साहन की बात करें शिक्षार्थियों में याद करने की जब भी बात की जाती है या निगेटिविटी में हमारा आ जाता है, ठीक है। तो उन सभी प्रश्नों को उत्तर याद करना ये हमारा प्रोत्साहित बिल्कुल नहीं करेगा। लेकिन जो डी ऑप्शन दिया गया है कि कक्षा के अंदर और बाहर अधिक से अधिक प्रश्न पूछना, बिल्कुल ये प्रोत्साहित करेगा। तो क्या क्या प्रोत्साहित करेगा बच्चों के लिए? समूह कार्य में दूसरे विद्यार्थियों के साथ सक्रिय रूप अंतःक्रिया करना, अधिक से अधिक पाठ सहगामी क्रियाओं में हिस्सा लेना और कक्षा के अंदर बाहर अधिक से अधिक प्रश्न पूछना, ये तीनों आपके एफर्ट करेंगे, तीनों आपकी सहायता करेंगे और तीनों करना भी चाहिए। अगला प्रश्न है, एकल अभिभावक वाले बच्चों को पढ़ाते समय शिक्षक को क्या करना चाहिए? एकल अभिभावक जिसके माता या पिता हो या बब्बा हो या दादी हो, एक ही अभिभावक हो, तो शिक्षक को यह नहीं करना कि उसके माता पिता क्या है, उसके अभिभावक क्या है, उसके अभिभावक कौन है, उसके अभिभाविका कौन है, इससे कोई मतलब नहीं है। शिक्षक का मतलब होता है विद्यार्थी, शिक्षार्थी से मतलब होता है। तो कहीं ना कहीं इस प्रश्न का उत्तर हमारा क्लियर ऑलरेडी हो चुका है और ये हो चुका है कि जो हमारा प्रश्न दिया गया है कि इस प्रकार इस तथ्य को अनदेखा करना चाहिए कि उसके बच्चे के अभिभावक कौन है कौन नहीं है। ऐसे बच्चों के साथ अन्य बच्चों के समान व्यवहार करना चाहिए, जिससे अन्य बच्चे आपकी पढ़ाने के लिए आपके लिए तत्पर रहते हैं, अभिप्रेरित करते हैं, पढ़ाते हैं। अन्य बच्चों के समान विद्या आपको प्रदान करनी चाहिए उस बालक उस बालिका की भी जिसके अभिभावक एक हैं, ठीक है। तो एकल अभिभावक आप समझ गए होंगे, जिसके अभिभावक एक है तो सभी बच्चे समान, सबका साथ सबका विकास, सभी बच्चे एक समान, तभी कहते हैं कि समकक्ष शिक्षा, समकक्षी शिक्षा, समान शिक्षा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, विकासात्मक बाल मनोविज्ञान के किसे माना गया है? फ्रायड को, ब्रूनर को, जीन पियाजे जी को या कैली को माना गया है? सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे मित्र, शिक्षक बंधु, भाई बहन, गृहिणी, शेर शेरनी, जो दहाड़ते हुए इस प्रवेशन के साथ अपने कमेंट का स्कोर करते हैं, प्रत्येक शेर शेरनी का jaiswal sir अभिनंदन स्वागत करते हैं। साथियों, विकासात्मक बाल मनोविज्ञान के जो जनक माने जाते हैं वह और कोई नहीं, प्रकृति प्रेमी जीन पियाजे जी माने जाते हैं। देखिए, बाल मनोविज्ञान के जनक जीन पियाजे जी को कहा जाता है और वे पहले मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने बच्चों में समझ के अधिग्रहण का व्यवस्थित अध्ययन के लिए और इसलिए उन्हें बाल मनोविज्ञान के पिता के रूप में जाने जाते हैं। जीन पियाजे जी को बीसवीं सदी के विकासात्मक मनोविज्ञान डेवलपमेंट साइकोलॉजी के क्षेत्र में एक बड़ी हस्ती हुई है। यह प्रश्न आ सकता है, कौन सा प्रश्न आ सकता है कि ऐसे कौन से पहले मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने बच्चों में समझ के अधिग्रहण का व्यवस्थित अध्ययन किया? वह और कोई नहीं, आपके जीन पियाजे जी हैं, नोट कर लीजिएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर आ चुका है कि आंतरिक रूप से जो होता है अभिप्रेरित विद्यार्थी क्या होते हैं? जो आंतरिक रूप से विद्यार्थी अभिप्रेरित होते हैं उन्हें उनका जो है बाह्य रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी की तुलना में अभिप्रेरणा स्तर कम होता है, या उसके लिए औपचारिक शिक्षा फॉर्मल एजुकेशन की आवश्यकता नहीं होती है, या उसके लिए पुरस्कार की बिल्कुल आवश्यकता नहीं होती है, या उसके लिए बाह्य पुरस्कार उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है। तो राइट ऑप्शन क्या हो सकता है? सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, राइट ऑप्शन क्या हो सकता है? तो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित जो विद्यार्थी होते हैं साथियों, उसके लिए बाह्य पुरस्कार उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं होता है। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इस क्लास का बीसवां प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है। और बीसवां प्रश्न पूछा जा रहा है कि बहुबुद्धि के सिद्धांत के संदर्भ में एयरफोर्स पायलट बनने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बुद्धि की आवश्यकता होती है? अंतः व्यक्तित्व बुद्धि की आवश्यकता होती है, भाषिक बुद्धि की आवश्यकता होती है, गतिक बुद्धि की आवश्यकता होती है, या अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि की आवश्यकता होती है। तो बहुबुद्धि के सिद्धांत के संदर्भ में देखा जाए एयरफोर्स पायलट बनने के लिए जिस बुद्धि की आवश्यकता होती है, या आपको कमेंट करके बताना है, या आप सभी के लिए MCQ प्रश्न दिया जा रहा है। और टॉप ट्वेंटी में से आप लोगों का फीडबैक क्या है, आप लोगों के स्कोर क्या है, कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करना है, फीडबैक अवश्य शेयर करना है। मैं प्रत्येक से श्रेणी, प्रत्येक भाई बहन, प्रत्येक शिक्षक बंधु का कमेंट का इंतजार रहेगा, फीडबैक का इंतजार रहेगा। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूं आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।